जिल अपना है शरीक उमरा आज दोनों भाईयों के बीच स्नूकर का खेल भी होगा पेडमेंट इनका मुकाबला भी होगा स्विमिंग पूल में मस्ती भी होगी और इनका बेफिकरा अंदाज भी होगा भाई लोग आज सास बहुत बेटिया के साथ है क्या प्लाइन से किस तरीके साथ मस्ती करने वाले हैं अब दोनों आज भाई टाइम बाद हम दोनों एक साथ हैं तो और विखेंड है चुट्टी मिलिये काफी टाइम के बाद तो हम आज काफी मस्ती करने वाले हैं, गेम्स खेलने वाले हैं, और स्विम्मी करने वाले हैं, ऐसा बहुत कम होता है कि इसका कॉल टाम होता है, मोसली दुपैर का मेरा अरली मॉर्निंग, तो हम दोनों एक दूसरे को सोते सोते ही देखते हैं, बस इससे आज बहुत टाम क्लब एक्वेरिया में माजूद है, फन एंट्रॉलिक का सारा इंतिजा, और दोन भाईयों ने मस्ती की शिर्वात की स्नू करके खेल के साथ आरकन में थोड़ा त we Twitch flirting में ख्रूजवब। दोनों भाईयों का खेल तो ऌला जवाब ता, लेकिन जब आय होडा जीत की तो शरू हो गया दोनों भाईयों में धशन मुझे ये लगता है कि और जाथा स्ट्रेच करेंगा तो इसके बाइस फस जाएंगे तो थोड़ी ऑक्वर्ड सी पोजिशने बड़ एक शॉट तो लगाई लेगा लगा तो मैं बहुत कुछ लुगा इसमें निशाने अच्छे मेरे लेकिन यह फर्स्टार में खेल रहा हूं इसको सुनुकर कहते हैं बच्पन सुनुकर के इस खेल में तो बाजी मार ली छोटे भाई गौरव ने और देखे न उनके शॉट्स है भी कितने पाफुल अभी अभी हम लोग जस सुनुकर खेल के बाहर आए हैं और चोटे भाई ने बड़े भाई को हरा दिया हैं यह ताकत वाकत चलती नहीं है यहां पर सिफ दिमाग का काम होता है जो मैं करता आया हूं आज तक अपने शो में और हम जा रहे हैं बैडमिंटन कोट की तरफ देखते हैं यह बदला ले पाता है या नहीं ले पाएगा है जी हां स्नुकर के बाद बारी थी बैडमिंटन के कोट में हाथ आजमाने की और देखे शुरू हो गया दोनों भाईयों के बीच यह महा मुकाबला बैडमिंटन के इस खेल में दोनों भाईयों ने एक दूसरे को कड़ी टककर दो दी ही लेकिन साथ ही इन्हें याद आ गए अपने बचपन के दिन जोने याद कर यह दोनों हो गए नौटी-नौटी वे मुकाबला तो हो गया अब जरा ये भी तो बताइए क्या आखेर स्खेल में जीत किसकी हुई अल्मोस्ट बराबर था पता नहीं लगवाया कौन जीता बट ये बड़ा भाई है तो मैं एक जीत इसे दे रहा हूँ अब फाइनली टाइम फॉर स्विमिंग उसमें आम शॉर कि यही जीते गए क्योंकि मैं स्विमिंग में थोड़ा वीक हूँ बट स्टिल मदा आने होला है बड़ी बड़ी दिखने वाली है आप लोगों को थोड़ी मेरी भी देख लेना से मेरी प्रोटीन खाके बोड़ी बनाता है इसके लिए तयार इसके साथ में खड़ा होता है यह बंत लगाता है यह ृँ अपकी हनुमान भाई के टोले-शोले आपके टोलों से ज्यादा दंदार है लेकिन फिटनेस के मामने में आप भी किसी से कम नहीं वैसे अगर अपने भाई जैसी बॉड़ी चाहिए है तो ले लीजिए उनसे कुछ टिप्स लगती है उसके बाद जिम भी मैं रात को दो दो तीन तीन वज़े जिम करता हूँ गई बाद जिम एक्साइज नहीं छोड़ता उसके बाद मेरे जिम नास्टिक माशाला आई ये सारी क्लासिज भी चलती हैं तो बस में टेंट हो रहा है बड़े भाई अगर फेटनस के मामले में बेजोड है तो वहीं छोटे भाई का समझदारी में कोई मुकाबला नहीं अगर फर्स्ट को आता है तो सेकंड को आपको कुछ भी नहीं मिलेगा चेक रुपह भी नहीं मिलेगा अच्छा करें यह लाइफ में और बड़िया अच्छे शोस करें और मेरे को भी कुछ कहीं पर काम दिला दें चोटा सूँ नए बात इक शाती तो बहुत हो गई अब ज़रा स्वेमिंग पूर में उतर कर थोड़ी भीगी भीगी मस्ती भी कर लीजिए आज ब्रू है पानी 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 और तुम भी सानी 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 आज आओ अंदब पीच यार फटो मेरी खीच इसमत होगी तेरी गर तुम नहीं बात नमाने आज बूओ है फानी पानी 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 और दू भी सानी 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 आ जाओ लोगे फोटों में डिक्री्च बूटी किश्मत होगी तेरी तो नहींहें बत नमने भाई अब इतनी कस्रत के बाद भूक लगना तो लाजबी है तो चलिए कुछ बेट पूजा हो जाए तो गहीं अब में बिजी शिट्यूल्स में से एक दूसरे के लिए समय निकालकर और आपस में यू मस्ती करकर कैसा लगा आप दोनों को इतनी मस्ती की साथ में स्विमिंग भी की और स्कॉष भी खेला रैकेट भी खेला और इतना अच्छा फूड यहां का था और खाया मुझे याद मिलास्ट टाइब हम कभ होटल गए थे और कभ खाया था एक साथ शूटिंग में इतना भी से लिए इसकी शादी के टाइम और इ फैनली हम दोनों फ्री थे हम लोग यहां आये जब आये थे तो मुझे नहीं पता था इतना हम लोग इंजॉई करने वाले हैं बहुत जादा मजे किये इस्पेशली फूड तो श्रॉबरी क्रीम थी महाबली श्रॉबर की स्पेशल थी बहुत जादा यूनीक आइटम था य तो देखा क्लब एक्वेरिया के इस एडवेंचुरिस महाल ने कैसे बना दिया इन दोनों भाईयों के लिए ये दिन यादकार और निर्भे ने तो ये फैसला भी कर लिया कि बहुत जल वह अपनी नहीं पिठिया लटीनी को लेकर एक बार फिराएंगे क्लब एक्वेरिया क्लब एक्वेरिया में हमें बहुत अच्छा लगा इतना अच्छा अमेजिंग फूड था इस्पेशली स्टॉबेरी शेक जो हमने पिये और उसके बाद सैंविचेज पकोडे खाये तो खरकी याद आगी बहुत टाइम बाद में ने पकोडे खाये अप्यास के आलू के पन तो बेस्ट पार थी यहां की मैं बिल्कुल रिकमेंट करूँगा अगर आप लोग इस एरिया में हैं और अगर नहीं भी हैं तो आप स्पेशली यहां आईए और एक बार जरूर विजिट कीज़े हमारे कहने पे आगले भी न तो मैं अपने वाइफ और अपने बेटी को भ अब दोरों एक दूसरे के लिए बाग्त जरूर निकालें पुलतिका पंडेस मुंबई आज चर दो